नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे YouTube channel focus power पे। तो आज की जो अपडेट है वो होने वाली है workshop instructor, ITI instructor और workshop attended की जो vacancies निकाली गई थी DSSSB के द्वारा, जो 2023 का जो फर्स्ट नोटिफिकेशन था वो DSSSB का यही नोटिफिकेशन था। उसके एग्जाम कब तक होने वाले हैं तो वो सब डिस्कस करेंगे। सबसे पहले मैं आपको बता देता हूँ, DSSSB ने 14 तारीख को, 14 अगस्त को 2023 में एग्ज़ाम का शेड्यूल कैलेंडर जारी किया है। तो उसमें कुछ ही एग्ज़ाम है जिसमें ITI instructor का एग्ज़ाम नहीं दिया गया है। आपको पता ही है DSSSB का जो एग्जामिनेशन कैलेंडर आता है वो शॉर्ट शॉर्ट कैलेंडर आते हैं, कुछ कुछ vacancies का कब एग्जामिनेशन है एक महीने पहले ही वो कैलेंडर आता है। तो आपको इससे आइडिया हो जाएगा कि आपका जो एग्जामिनेशन है वो कब तक होने वाला है, workshop attended और ITI instructor का DSSSB में कब तक होगा। तो सबसे पहले आप ये देख पा रहे होंगे 14 तारीख का नोटिफिकेशन है, ये आप देख पा रहे होंगे 14 तारीख का नोटिफिकेशन। कौन कौन सा एग्जाम इसमें शेड्यूल किए गए हैं, हम पोस्ट पे नहीं जाएंगे, हम नोटिफिकेशन पे जाएंगे। तो ये आप देख पा रहे होंगे 25/9/2023 को, यानी कि 25 सितंबर को एग्जामिनेशन और 27 सितंबर को एग्जामिनेशन लिए गए हैं। जो मेन पॉइंट है वो है फर्स्ट में, जो टायर फर्स्ट के जो एग्जामिनेशन है वो कौन से नोटिफिकेशन तक पहुंच चुके हैं, 7/2022, 6/2022, इन दो एग्जा इन दो नोटिफिकेशन के जो एग्जामिनेशन शुरू हो चुके हैं टायर फर्स्ट के। बाकी आप नीचे देख पा रहे होंगे ये फर्स्ट नोटिफिकेशन है 2022 का, फोर्थ का और फिफ्थ का है। तो ये टायर टू है, इसमें इसमें हम वो देखते हैं बाद में। लेकिन जो मेन पॉइंट है वो है टायर फर्स्ट, क्योंकि हमारा जो एग्जामिनेशन होने वाला है 2023 का ITI instructor और workshop attended का, उसमें एक ही टायर में एग्जाम होगा। तो फर्स्ट टायर का जो एग्जामिनेशन है कब तक एस्टिमेट होता है आपको दिखाता हूँ मैं। जो नोटिफिकेशन है ITI instructor का, उसमें वो जो 2023 का नोटिफिकेशन था, तो फर्स्ट नोटिफिकेशन था 2023 का, इसलिए जो भी 2023 की vacancies आ रही है उसमें जो सबसे पहला एग्जामिनेशन होगा वो ITI instructor का ही होने वाला है। तो ये आप ध्यान से देख पा रहे होंगे, यहाँ पे ये vacancies notification आप देख रहे होंगे, vacancies नोटिफिकेशन एडवर्टाइजमेंट नंबर 1 2023। तो सबसे पहली vacancies यही रही है और सबसे पहला एग्जामिनेशन यही होने वाला है। ये आप देख पा रहे होंगे instructor की जितनी भी vacancies थी और workshop attended की, तो ज़्यादातर जो अप्लाई है इसके workshop attended में हुए हैं। अब कब तक इसकी पॉसिबिलिटी है एग्जामिनेशन की, तो आपको मैं एग्जाम की vacancies बता देता हूँ कि कितनी vacancies 2022 में टोटल आई थी और कितने नोटिफिकेशन जारी किए गए थे टोटल 2022 में। तो टोटल जो नोटिफिकेशन जारी किए गए थे वो जारी किए गए थे नौ नोटिफिकेशन, नौ दो हज़ार बाईस, देख देख पा रहे होंगे एडवर्टाइजमेंट नंबर नाइन ऑब्लिक ट्वेंटी टू। तो ये नोटिफिकेशन निकाले गए थे। जो सातवां नोटिफिकेशन है zero seven two thousand twenty two, यहाँ से vacancies का जो exam date आनी शुरू हो चुकी है, उसका भी आगे बताता हूँ कौन कौन सी पोस्ट के लिए। लेकिन जो 8 नंबर का एडवर्टाइजमेंट नंबर है इसमें अच्छी खासी वैकेंसी है, इसमें टाइम जरूर लगेगा।
और जो नाइन नंबर की है इसमें कोई ज़्यादा टाइम नहीं लगने वाला, पोस्टेज भी कम है और पीजीटी की वैकेंसीज है, ये आराम से हो जाएगा। अब ये आप देख पा रहे होंगे जिसके जो वैकेंसीज की डेट आ रखी है, तो छः एडवर्टाइजमेंट नंबर सिक्स और एडवर्टाइजमेंट नंबर सेवन, तो इसमें आप देख पा रहे होंगे काफ़ी वैकेंसीज है। तो टीजीटी और पीजीटी की वैकेंसीज है, अच्छे नंबर पे वैकेंसी है। तो अक्टूबर नवंबर और दिसंबर तक इन्हीं की एग्जामिनेशन होने वाली है। तो जो अगर जल्दी से जल्दी भी डीएसबी DSSSB करता है तो नो नोटिफिकेशन है 2022 के, और इसके अलावा जो है फर्स्ट नोटिफिकेशन है अपना 2023 का, जिसका सबसे पहले एग्जाम होगा। तो ये मोस्ट प्रोबेबिलिटी है कि जनवरी में एग्जाम होने वाले हैं, जनवरी 2024 में एग्जाम होने वाले हैं ITI instructor के। तो ITI instructor का एग्जाम जनवरी दो, अगर जल्दी से जल्दी करता है तो दिसंबर में होगा, जो कि कुछ कैंडिडेट के लिए नुकसान हो सकता है, क्योंकि जिन्होंने झारखंड के इंस्ट्रक्टर का फॉर्म भरा है, आपको पता है झारखंड इंस्ट्रक्टर की जो एग्जामिनेशन डेट है वो भी रिलीज़ कर दी गई है पंद्रह और सोलह तारीख को, पंद्रह पंद्रह से सत्रह दिसंबर, पंद्रह से सत्रह दिसंबर 2023 को झारखंड के ITI instructor का या ट्रेनिंग ऑफिसर जो कहते हैं वहाँ पे, उसका एग्जामिनेशन होने वाला है। तो अगर दिसंबर में हो जाता है, अगर जल्दी करेगा DSSSB तो एग्जाम क्लास होने की संभावना हो सकती है, लेकिन एग्जामिनेशन का जो मेन डेट है वो जनवरी में होगा। और जो ITI instructor का है वो जनवरी में हो सकता है, जो workshop attended है उसमें थोड़ा डिले भी हो सकता है, फरवरी तक भी हो सकता है, क्योंकि उसमें नंबर ऑफ अप्लाई ज़्यादा है। और बाकी आपको DSSSB का एग्जामिनेशन कैलेंडर देख के आइडिया हो ही रहा होगा कि वो किसी भी एडवर्टाइजमेंट नंबर से कोई सी भी पोस्ट उठा के एग्जामिनेशन ले लेता है। पहले जो नंबर कम नंबर वाली पोस्ट है उनको ज़्यादा प्रेफरेंस देता है। तो ये थी आज की अपडेट। तो I hope आपको वीडियो अच्छी लगी होगी, अपडेट अच्छी लगी होगी। इसी तरह की अपडेट के लिए चैनल के साथ जुड़े रहे। आज के लिए इतना ही, धन्यवाद, जय हिंद।